ये जादू है जिनका में कैसे ताबजी मिरर से पापस आने वाली हैं कबीर की ये साज़िश थी कि ताबजी को छलसी से में उसने कैद कर दिया था क्योंकि अगर ताबजी बहां रहेगी तो कबीर का असली स्टहरा आजाएगा कि कबीर ही इफ्रती जिन है क्योंकि ताबजी के पास अल्ला की कुछ पावर्स हैं और उन पावर्स का इस्तमाल करके वो काली शक्तियों को पहचान सकती है इसी डर के चलते छलसी से में कैद कर दिया था कबीर ने ताबजी को लेकिन कबीर से जादा शाणी निकले कि उनकी मा परवीन क्योंकि परवीन ताबजी को छलसी से से बहां निकाल देगी जहां पर ताबजी बाहर आजाएगी लेकिन सबसे इंटरस्टिंग टुश्ट तब होगा जब ताबजी सीधा रोशनी से मिलेगी जहां हो सकता है कुछ यूँ कि ताबजी की मदद से रोशनी को सब कुछ याद आजाए और ताबजी रोशनी को बता भी दे इत्हां रोशनी अपने नाटक को कंटीनिव करेगी ताकि कबीर और परवी दोनों की साज़िशों से परदा उठा सके अब देखना ये है कि रोश्णी की जब यादा स्लोट आएगी जब रोश्णी को सब कुछ यादा आएगा तो वो क्या इस नातक को कंटिन्यू कर पाएगी और अमन के सामने अपने जज़बातों को चुपा पाएगी आगे की अपडेट जाने के लिए सब्सक्राइब कर लीजोए हमारा चानल 24x7 ओल्लाइन यूस निज्रोम की रपाउट